Hello friends, CKD stock market news channel के अंदर आप सभी का स्वागत करता हूं। चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो मेरे मित्र चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। देखिए परसों के दिन मार्केट किस तरीके से गिरा और इसके बाद अगर मैं कल की बात करूँ तो बहुत बेहतरीन तरीके से मार्केट वापस से रिवाइव हो गया। रिवाइव की बात करेंगे तो देखिए निफ्टी फिफ्टी जहाँ पर निगेटिव था वहाँ पर point six eight percent, Nifty mid cap hundred जहाँ चार साढ़े चार परसेंट के आसपास गिर गया था वहाँ पर दो परसेंट का अपसाइड देखने को मिल रहा है। एक बहुत अच्छा इंडेक्स था निफ्टी स्मॉल कैप 250। अगर मैं निफ्टी स्मॉल कैप 250 की बात करूंगा, कहीं ना कहीं ये जो इंडेक्स था वो गिर गया था। कितने परसेंट गिरा था मेरे दोस्त? सभी लोग बोलेंगे, जोर से बोलेंगे, पाँच परसेंट गिरा था। और वहीं पर देखिए three point one one percent की रिकवरी यहाँ से भी देखने को मिली। एक दिन में जितना मार्केट गिरा, अगर आपने बहुत अच्छे से अपने पैसे को मैनेज किया होगा, यानी कि जब मार्केट बहुत तेज़ी से परसों के दिन गिरा, अगर वहाँ पर जो लोग डर गए, जो लोग चुपचाप बैठे रहे, उन्होंने सोचा कि चलो मार्केट और गिर जाने दो, उसके बाद हम पैसा डालेंगे, तब डेफिनेटली उनको नुकसान हो रहा होगा। पर काफ़ी सारे लोगों ने परसों के दिन इन्वेस्टमेंट किया होगा, तो मैं ऐसा मान के चल रहा हूँ उन्होंने बहुत अच्छे से अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से पूछ के इन्वेस्टमेंट किया होगा परसों के दिन, जिसकी वजह से कल जो अपसाइड देखने को मिली उसकी वजह से वो वापस से पॉजिटिव में आ गए होंगे या उनका इन्वेस्टमेंट काफ़ी हद तक एवरेज हो गया होगा, चाहे वो शेयर्स की बात करें चाहे वो म्यूचुअल फंड्स की बात करें। इसीलिए मैं आपसे कहता हूँ किसी भी म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट करने से पहले एक बार अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से जरूर पूछ लेना। अब कुछ गलतियां इन्वेस्टर्स इस तरीके से करते हैं, जैसे कि एक का मैसेज आया, उसने बोला दो दिन मार्केट गिरा, वहाँ से पाँच पाँच हज़ार रुपये उसने डाला, कल के दिन मार्केट ऊपर था तो उसने ग्यारह हज़ार रुपये डाल दिया। तो मुझे नहीं लगता कि इसका कुछ खास इंपैक्ट आपके पोर्टफोलियो पर देखने को मिलेगा। सिंपल सी बात है, जब मार्केट ऊपर था आपने ग्यारह हज़ार लगाया, मार्केट नीचे था तब आपने पाँच पाँच हज़ार रुपये करके लगाया, तो ऑलमोस्ट आप बराबर ही हो गए एक तरीके से। एक चीज़ आप हमेशा याद रखने, मार्केट में अभी सारी चीज़ें शॉर्ट आउट नहीं हुई हैं। अब कल के दिन मार्केट पॉजिटिव क्यों रहा? जो जैसा मुझे लगता है परसों के दिन इतना ज़्यादा सेल ऑफ हुआ, इतना ज़्यादा सेल ऑफ हुआ कि कल के दिन इंसान के पास कुछ बचा ही नहीं था बेचने के लिए। तो सिंपल सी बात है, या तो वो वापस खरीदने आएंगे या वो चुपचाप बाहर बैठ के देखेंगे। जिनको खरीदना था कल के दिन उन्होंने खरीदा और वो वापस से मार्केट ऊपर आ गया। अब क्या होगा, कई बार क्या होता है, अगर दो तीन दिन तक मार्केट पॉजिटिव रहता है तब पॉजिटिव देखने को मिलता है, तब डेफिनेटली आपको एक अच्छा अपसाइड देखने को मिलेगा। अदरवाइज मार्केट फिर से आपको एक झटका दे सकता है, जो जो कहीं ना कहीं स्मॉल कैप और मिड कैप के ऊपर फिर से गाज गिर सकती है। तो इस वजह से एक अच्छे इन्वेस्टर को क्या करना चाहिए, सिंपल सी बात है, हर गिरावट को अपॉर्चुनिटी की तरह इस्तेमाल करो, हर गिरावट को अपॉर्चुनिटी की तरह इस्तेमाल करो। जब भी आपको निफ्टी स्मॉल कैप के अंदर दो एक एक परसेंट से ऊपर की गिरावट देखने को मिल जाए, निफ्टी मिड कैप के अंदर आपको एक परसेंट से ऊपर की गिरावट देखने को मिल जाए, वहां पर आप लमसम करने की चेष्टा करें और जैसे ही मार्केट ऊपर आए शांति से बैठ के चुपचाप मार्केट को देखो। जब भी मार्केट पॉजिटिव हो, चाहे वो देखिए इतने सारे इंडेक्सेस मैं आपको दिखा रहा हूँ, इंडेक्स क्यों दिखाता हूँ, क्योंकि यही इंडेक्स आपके म्यूचुअल फंड को फॉलो करके चलते हैं, ठीक है। तो देखिए जितने भी आ, आपको ये इंडेक्स दिख रहे हैं, अगर ये इंडेक्स एक परसेंट से ज़्यादा के गिर जाए, आपको वहाँ पर लमसम करना है, और लमसम भी टुकड़ों में करना है, एसआईपी की तरह ही करना है। एसआईपी को आप महीने में एक बार करते हो, लमसम को आपको क्या करना है, अगर महीने में दस दिन मार्केट गिर रहा है तो एटलीस्ट आपको दस दिन थोड़ा थोड़ा पैसा डालना चाहिए। यही एक अच्छे इन्वेस्टर की निशानी है, क्योंकि इससे क्या होता है कि आप काफ़ी हद तक अपने पोर्टफोलियो को भी बचा के चलते हो, और जब मार्केट पॉजिटिव आता है तो चुपचाप कैश लेकर के अपने अलग एक सेपरेट बैंक अकाउंट में रखें, वहाँ से आपको इंटरेस्ट भी मिलेगा, और जब मार्केट गिरे उसी कैश को यहाँ पर डिप्लॉय आप कर सकते हो। देखिए ये जर्नी लॉन्ग टर्म की है। ऐसे ही एक दिग्गज मार्केट के दिग्गज खिलाड़ी बोल रहे थे कि अभी तक निफ्टी स्मॉल कैप और मिड कैप के अंदर आने वाले दो तीन साल के अंदर केवल आपको सिंगल डिजिट रिटर्न बना के देगा, यानी कि केवल स्मॉल कैप और मिड कैप आपको आठ नौ परसेंट का रिटर्न बना के देंगे। अब मेरे मन से केवल यही निकल रहा था कि यानी कि अगर दो साल आठ नौ परसेंट स्मॉल कैप और मिड कैप ने दिया तो डेफिनेटली यही दो साल अच्छा टाइम है जब जितना मार्केट नीचे गिरे, जितना कम रिटर्न मिले, वहाँ पर आपको पैसे डिप्लॉय करने चाहिए, या मैं करूँगा ऐसा। ये एक अगर इन्वेस्टर माइंडसेट लेकर के चलता है तब उसको लॉन्ग टर्म दस पंद्रह साल में बहुत अच्छा रिटर्न देखने को मिलता है। कहीं ना कहीं आप शॉर्ट टर्म में ये पाएंगे कि भाई साहब लार्ज कैप आपको ग्यारह बारह परसेंट रिटर्न देगा, कभी आप ये पाएंगे कि स्मॉल कैप और मिड कैप से रिटर्न नहीं आ रहा, जबकि वही दस पंद्रह साल के बाद अगर आप निकल जाओगे तो स्मॉल कैप मिड कैप आपको बहुत अच्छा रिटर्न बना के देंगे, वहीं लार्ज कैप केवल ग्यारह बारह परसेंट के आसपास का ही रिटर्न बना के देते हैं। मैं पास्ट में काफ़ी दिनों से कह रहा हूँ कि 2024 लार्ज कैप के लिए अच्छा हो सकता है, वैसा ही चल रहा है। पर जी हाँ, जब भी अगर Share Market पॉजिटिव होगा तो आप यकीन मान के चलना आपका स्मॉल कैप और मिड कैप से अच्छा रिटर्न देखने को हमेशा देखने को मिलेगा। क्यों? सिंपल सी बात है, यहाँ पर देखिए निफ्टी फिफ्टी के अंदर पॉइंट सिक्स एट परसेंट की बढ़त देखने को मिल रही है। वहीं निफ्टी मिड कैप हंड्रेड की बात करेंगे तो कितने परसेंट अपसाइड है, देखो दो परसेंट का, कहाँ पॉइंट सिक्स एट, कहाँ two point zero two percent. तो ये, ये एक तरीका है, ये एक पैरामीटर है। हर गिरावट में आपको सिंपल सा वन लाइनर में समझा देता हूँ मेरे भाई, जब मार्केट गिरना है पैसे को आपको लमसम करना है, एसआईपी को रोकनी नहीं है। जब मार्केट पॉजिटिव दिखे चुपचाप बैठ के देखो, ठीक है। इस तरीके से, इस तरीके से अगर आप इन्वेस्टमेंट करते हो तो लॉन्ग टर्म में आपको एक अच्छा रिटर्न देखने को मिलता है। आपका रिटर्न क्या पॉजिटिव आया है अभी तक इतनी गिरावट में? जितना भी आपका रिटर्न बर्बाद हुआ था मार्केट के अंदर सिर्फ पेपर पे ही रह गया। कृपया करके कमेंट करके यहाँ से बताएं, कमेंट करते रहो, मैं सभी के कमेंट बहुत अच्छे से पढ़ता हूँ, ठीक है। एक कमेंट और आया था कि आ, क्या आपको रिटेलर के सेंटीमेंट की नहीं पड़ी है कि आप कहते हो कि जब मार्केट गिरता है तब आप खुश रहते हो। मेरे भाई मैं सही बताऊं, मेरे को सेंटीमेंट से कोई लेना देना नहीं है। मुझे लगता है कि अगर कोई डॉक्टर अगर मरीज के सेंटीमेंट्स को देख के ऑपरेशन करेगा, मुझे नहीं लगता कभी वो ऑपरेशन कर भी सकता है। इस वजह से मेरे को सेंटीमेंट से मतलब नहीं है। एक पॉजिटिव है और यही एक सत्य है। अगर आप हमेशा हमेशा अपसाइड मार्केट में डालोगे तब आपको कुछ नहीं मिलने वाला, अगर आप गिरते हुए मार्केट में पैसा डालोगे तब आपको बहुत कुछ देखने को मिलता है। और यकीन मानना, जितने भी अच्छे इन्वेस्टर, जितने भी दिग्गज इन्वेस्टर रहे हैं, उन्होंने हमेशा गिरावट में ही पैसा डाला है, तभी उनका एक बहुत अच्छा पैसा बना है। पैसा तो सबका बनेगा मेरे भाई, एक होता है कि इसका एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी तरीके से पैसा बना। तो इन सभी चीज़ों के पैरामीटर्स को आप फॉलो कीजिए। यहाँ पर कमेंट करके बताइए क्या आपका जो पोर्टफोलियो है वो पॉजिटिव आ गया है कि नहीं आ गया है। नहीं आया है तो कृपया करके अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से बात करें कि किस तरीके से आपके पोर्टफोलियो को ठीक तरीके से मैनेज किया जा सकता है। चलिए यहीं से विदा लेंगे मेरे भाई। चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा। हर हर महादेव, अयप्पा शरणम, हरि शरणम। बहुत बहुत धन्यवाद।